नमस्कार ट्रेनीज, मैं अनुराग सक्सेना आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूं इंस्ट्रक्टर कम्युनिटी चैनल पे। तो ट्रेनीज, आज की जो वीडियो है ये हमारी semester four module five ERECTION TESTING के जो बिल्कुल लास्ट दस क्वेश्चन बचे हैं वो हम इसमें डिस्कस करेंगे और इसके साथ ही आपका जो पीडीएफ है पूरा खत्म हो जाएगा। स्टार्टिंग के जो उनतीस क्वेश्चन जो हमारे रह गए हैं उसको भी हम जरूर जल्दी से जल्दी अपलोड करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो चलिए जल्दी से ये जो हमारा पीडीएफ है इसके लास्ट के दस क्वेश्चन करते हैं। तो देखिए, ERECTION AND TESTING की एक वीडियो हम पहले बना चुके हैं, ये उसी वीडियो का पार्ट टू होने वाला है, ठीक। तो इस ये जो वीडियो है इसमें आपको दो सौ इक्यावन से लेके क्वेश्चन नंबर दो सौ साठ semester four fitter theory second year के क्वेश्चन मिलने वाले हैं। तो पहले आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन है, what is the material use for manufacturing Manila and hemp ropes. Manila और हेम्प रस्सा का विनिर्माण के लिए कौन सी सामग्री इस्तेमाल किया जाता है? तो ऑप्शन ए है पॉलिस्टर, ऑप्शन बी है जंगली केले के पौधों का फाइबर, ऑप्शन सी है नायलॉन और ऑप्शन डी है पॉलीप्रोपाइलीन, ठीक है। तो जो हमारी मनीला या फिर जो हेम्प रस्सी होती है वो हम बनाते हैं किससे, किसी को पता जल्दी कमेंट करिए। ये हम बनाते हैं जंगली केले के पौधों के फाइबर से, ठीक है। तो देखिए इस तरह से इनके इनको हम निकालते हैं। देखिए जो जो केले के पेड़ आपको दिख रहे होंगे इसमें ब्लैक एंड व्हाइट पिक्चर है, ठीक है। जो जंगली केले के पेड़ होते हैं इनसे इस तरह से इनका फाइबर निकाल के वो रस्सी बनाई जाती है, ठीक है। तो जो मनीला रस्सी होती है ये बनी होती है हमारी fibre of wild banana plant, जंगली केले के पौधों का फाइबर, ठीक है। केले का पेड़ सबने देखा ही होगा, आपको पता है उसमें कितने रेशियो होते हैं। अगले क्वेश्चन में कहता है which crane is used in remote places and off site. दूरस्थ स्थान और ऑफ साइट के लिए किस क्रेन का उपयोग किया जाता है, ठीक। जैसे अगर हम कंपनी में फैक्ट्री में काम कर रहे हैं तो हम अलग तरह की क्रेन यूज़ करेंगे। अब अगर कोई दूरस्थ साइट है जहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर उतना अच्छा नहीं, तो हम वहाँ पे कौन सी क्रेन यूज़ करते हैं? सीधी सी बात है, बताइए वहाँ पे हम कौन सी क्रेन यूज़ करेंगे? वहाँ पे हम यूज़ करते हैं ट्रक माउंटेड क्रेन। देखिए जैसे क्या होता है ना, जो हमारी क्रेन है, ठीक, जो आपने जनरली क्रेन देखी होगी, जैसे जो गाड़ी वाली क्रेन होती है आपने देखी होगी, क्रेन आती है जो कहीं एक्सीडेंट वगैरह हो जाता है आपने देखी होगी, तो क्रेन से उसको मूव कराते हैं गाड़ी को, अगर कोई गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया है तो, ठीक है, क्रेन से ले जाना पड़ता है। तो आपने देखा होगा क्रेन के जनरली दो पार्ट होते हैं, एक तो क्रेन होगी खुद में जो असल में लोड उठाती है, जैसे कोई गाड़ी है हमारी, ठीक है, इसको आप क्रेन बोलते हैं, ट्रक जैसा होता है जो, ये इसके टायर हो गए, यहाँ पे खिड़की वगैरह हो गई, ठीक है। एक तो ये क्रेन हो गई असल में, इसको हम क्रेन बोलते हैं, जिसके यहाँ पे रस्सी से इस तरह से निकला रहता है, और दूसरा ये होता है ट्रक, ठीक। तो ये दो चीज़ें हैं, एक है ट्रक और उसके पीछे लगी है क्रेन। तो अब इस क्रेन को आप कहीं भी लगा सकते हैं, जैसे कंपनी में ये ऊपर ओवरहेड क्रेन्स वगैरह के रूप में आपको दिखेगी, मगर ऐसे स्थान में जहाँ पे वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी है वहाँ पे हमको क्रेन को उठा के ले जाना पड़ेगा। तो क्रेन को किसमें उठा के ले जाएंगे? ट्रक में। तो इसलिए जो ऑफ, जो ऑफ रोड साइड होती हैं, ऑफ साइड साइड्स होती हैं, वहाँ पे हम ट्रक माउंटेड क्रेन्स का यूज़ करते हैं। सिंपल सी बात है। अगले क्वेश्चन में कहता है what is the name of foundation bolt, पहचानना है आपने। ये हमने ईडी फाउंडेशन बोर्ड से नहीं पढ़ा था, ये है रैक फाउंडेशन बोल्ट, ठीक है, डायग्राम याद रखिएगा।
अगले क्वेश्चन में कहता है what type of liquid is filled in the curved glass tube of spirit level. जो हमारा स्पिरिट लेवल होता है, ठीक है, उसके जो कर्व ट्यूब होती है उसमें किस तरह का तरल पदार्थ भरा होता है? तो याद रखिएगा उसमें होता है अल्कोहल। मगर ये जो अल्कोहल होता है ये नॉर्मल अल्कोहल नहीं होता, ये इंडस्ट्रियल अल्कोहल होता है, ठीक है। जो इंडस्ट्रियल अल्कोहल होता है ये जहरीला होता है, ठीक है, इसको डिनेचर्ड कर दिया जाता है जनरली, जिससे पीने योग्य ना रहे, तो इंडस्ट्रियल अल्कोहल होता है उसमें। अगले क्वेश्चन में कहता है why the lifting pockets are provided with the equipment. उपकरण के साथ लिफ्टिंग पॉकेट्स क्यों प्रदान की जाती है? चलिए आपको लिफ्टिंग पॉकेट्स दिखा देते हैं, इसकी बात कर रहा है। ये देखिए, ठीक है, जो हमारे इक्विपमेंट्स होते हैं उनमें इस तरह से एक साइड में आप देखेंगे ना उठाने के लिए दिया रहता है, तो ये इसलिए होता है कि जिससे हम यहाँ पे अपना क्रोबार या फिर जो क्रेन्स वगैरह होती हैं उनका पार्ट्स यहाँ पे डाल सकें इनको उठाने के लिए, ठीक है। जैसे क्रोबार वगैरह मैं आपको दिखाऊं, ये देखिए क्रोबार होता है इस तरह से, ठीक है, तो इसको इस तरह से हम इसमें फिक्स कर सकें इसलिए वहाँ पे हमको साइड में रेसेस दिया रहता है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन क्या है, इसका आंसर हो गया C, place the crowbar for lifting, उठाने के लिए क्रोबार को रखने के लिए हम उसमें देते हैं। अगले क्वेश्चन में कहता है what is the purpose of rollers placed under the equipment. अगर कोई इक्विपमेंट है इस तरह का, उसके नीचे हमने इस तरह से रोलर लगाए हुए हैं, तो क्यों लगाएंगे? जिससे हम उसको आसानी से स्थानांतरित कर सकें। उठाने से उसका कोई तात्पर्य है नहीं, ऑप्शन बी गलत है। ऑप्शन सी क्या है, आसानी से उसको नीचे लाने के लिए, वो भी गलत है। ऑप्शन डी कहता है आसानी से ऊपर उठाना, वो भी गलत है, ठीक। तो अगर आपने किसी चीज़ के लिए रोलर लगाए हैं, ठीक, तो आप इसका मतलब उसको सरका रहे हैं इस तरह से, सरकाने के लिए लगाएंगे, तो आसानी से स्थानांतरित करने के लिए। अगले क्वेश्चन में कहता है what is the purpose of straight edge. Straight edge का क्या काम है भाई? तो ऑप्शन ए है टेस्टिंग पैरेललिज्म, समान, समानता का परीक्षण करने के लिए, सीधेपन का परीक्षण करने के लिए, परीक्षण सांद्रता या फिर परीक्षण टेस्टिंग इसेंट्रिसिटी, ठीक। जो हमारा नाम से ये स्ट्रेट एज, जो स्ट्रेट एज होता है ये स्ट्रेटनेस चेक करने का काम आता है। तो कैसा दिखता है आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। ये देखिए स्ट्रेट एज है हमारा, ठीक है। ये हम स्ट्रेट, जैसे ये अभी रोड का स्ट्रेटनेस चेक कर रहा है कि रोड सीधी बनी है कि नहीं बनी है, ठीक। तो स्ट्रेट एज हमारा ये होता है, इससे हम स्ट्रेटनेस चेक करते हैं। अगले क्वेश्चन में कहता है which material is use to make block spirit level. Block spirit level बनाने के लिए किस मटेरियल का उपयोग किया जाता है? तो जो हमारा ब्लॉक स्टील लेवल होता है, याद रखिए ये स्ट्रेस फ्री कास्ट आयरन और स्टील का बना होता है, तनाव मुक्त कास्ट आयरन या स्टील। स्ट्रेस फ्री का मतलब है जब भी हम कोई पार्ट को बनाते हैं तो उसमें कई बार स्ट्रेस उत्पन्न हो जाते हैं, ठीक है। तो फिर उनको हीट ट्रीटमेंट या फिर बाकी प्रोसेस करके उनके अंदर जो स्ट्रेस होते हैं मटेरियल में उनको रिमूव किया जाता है, तब हमारा बनता है स्ट्रेस फ्री कास्ट आयरन और स्टील। अगले क्वेश्चन में कहता है what is the ratio of concrete mixture of cement, sand and stone for foundation. नींव के लिए, ठीक है, ये जैसे हमारा बोल्ट आ गया, ठीक है, बोल्ट है, यहाँ पे आपने गड्ढा खोदा है, अब आपको यहाँ पे भरना है मटेरियल, ठीक है। जैसे रैग वाला मैं आपको दिखाता हूँ, इसके माध्यम से समझाता हूँ। जैसे ये देखिए, ये हमारा मशीन हो गया, ठीक है, यहाँ पे हमारा अब ये बोल्ट आ गया, मेटल का होता है, इसके पार यहाँ पे आ गया, ठीक है, और यहाँ पे हमारा कंक्रीट भरा हुआ है। तो आपको बताना है जो हमने कंक्रीट भरा है ना, कंक्रीट का मतलब होता है सीमेंट, रेते और पत्थर का मिक्सचर जो आपके लिंटर वगैरह में पड़ता है, उसको जनरली कंक्रीट बोलते हैं हम लोग, ठीक है। जो रोड्स सॉरी जो लिंटर का होता है वो रिइंफोर्स लग जाता है, मगर उसको कंक्रीट ही कहते हैं, ठीक। तो आपको बताना है जो फाउंडेशन का कंक्रीट होता है उसमें हमारा सीमेंट, रेता और पत्थर का क्या रेशियो रहेगा, ठीक है। तो ये रेशियो होता है आपका one ratio two ratio four. इसका मतलब है एक तसला आपका क्या है, आम भाषा में समझा रहा हूँ बहुत, जैसे घर में बनाते हैं ना मसाला, तीन एक का मसाला, चार एक का मसाला, वही देखिए इसका मसाला कैसे बनेगा। एक तसला अगर आप उसमें क्या डालने हैं, सीमेंट डालने हैं, तो आप उसमें दो तसले क्या डालेंगे, रेता डालेंगे, और चार तसले क्या डालेंगे, ठीक है, रोड़ी डालेंगे या फिर पत्थर डालेंगे, ठीक। तो इस तरह से हमारा जो फाउंडेशन का जो मसाला होता है तैयार होता है। अगला क्वेश्चन फिर रिपीट है, what is the purpose of straight edge, straight edge का उद्देश्य क्या है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन रिपीट है शायद, अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था, ठीक है। तो वही इसका आंसर है दोबारा, to test straightness of the object, वस्तु की स्ट्रेटनेस का परीक्षण करने के लिए हम स्ट्रेट एज का उपयोग करते हैं। तो ये थे हमारे पीडीएफ के लास्ट दस क्वेश्चन। हमें पता है भी स्टार्टिंग के हमारे उनतीस क्वेश्चन छूटे हुए हैं, हम जल्दी ड्रिल जिग वाले के, ठीक है, इसकी जल्दी से जल्दी हम कोशिश करेंगे वीडियो ला के इन क्वेश्चंस को समाप्त करके पूरा पीडीएफ जल्दी से समाप्त करें। बाकी के जो क्वेश्चन है अगर आपको देखने हैं तो आप हमारी playlist ITI second year Bharat skill solved trade theory में विजिट करिए, वहाँ पे आपको बहुत अच्छे तरह से इनके कॉन्सेप्ट के साथ इनका सोल्यूशन मिल जाएगा। अगर आप इंजीनियरिंग ड्राइंग पढ़ना चाहते हैं बहुत अच्छे से, ठीक, तो हमने इंजीनियरिंग ड्राइंग के लिए लगभग लगभग 90% जो सिलेबस अपनी चैनल में कवर कर दिया है, तो उसके लिए हमने अलग से प्लेलिस्ट भी बनाई है इंजीनियरिंग ड्राइंग सेकंड ईयर, तो वहाँ पे आप विजिट करके फिर जो fitter trade fitter turner machinist की जो इंजीनियरिंग ड्राइंग है उसको काफ़ी अच्छे से सीख सकते हैं। तो ये थी आज की वीडियो। आज की वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।